आटा गोंद जा रहा ही एए आटा कोंदनें बडारे में डालना पड़ेगा बाकिट यह इस अंदर पची से 25 किलो आटा के औहला रहे हैं यह 10 किलोच डाल तो यह देखो भाई 20 kg आटा डाल दी है सुखा आटा और इसके अंदर आप मैनुवली पानी डाला जाएगा अंदाजय से कि कितना पानी डालना है और जब यह आटा पूरा गुन जाएगा उसके बाद यह आटोमेटिक मशीन के अंदर रखा जाएगा जिसमें यह अपने आप रोटी का शेप ने लेगी पेड़े बनाएगी फिर रोटी का शेप ने लेगी और फिर रोटी को सेख के सीधा भाहर निगा लेगी तो आप यह आप देख सकते हो कि 20 किलो आटा गुंदा जा रहा है क्या बात है मतलब कि आप यह देखो कि कितने एफट्स लगते हैं लंगर बनने में 40-50 हजार लोगों का वीक डेज में बनता है और वीकेंड के अंदर कम से कम यह 70-80 हजार हो जाना है अचल को एक तो यह देखो जी आटा पूरा गुझ़ चुगा है और अब इस आटे को डाला जाएगा उस मம देख आ देख जी यहां पर आटा डाला जा रहा है यह द्रुम पर आटागों जो भी आपरसामने गुंदांगों 5 Bardzo यह देखो जी यहां पर जै से पताया की आटोमेटिक मशीन देख रहे हैं कि इसको एक रोटी की शेप के लिए पेड़े में कट किया जा रहा है तो हर एक पेड़ा जो है वो इक्वली है और यह सुखा आटा जो की दूरा लगाया जाता है जब रोटी बेल के थाकि रोटी चिपते ना या फटे ना तो यह इसके अं पर अब यह ग्यास के अंदर जा रहा और एक्टम स्लो चलेगा एक पार राउंड ने लगेगा तीन चार राउंड है दो तीन राउंड है अब देख सेथे हो उसके अंदर रोटी को शेक लगता है और शेक लगने के बाद सीधा एंड में आके वो निकल जाएगी जब पू पूले निकल रहे तो चलते हैं और आको दिखाते हैं कि अब लंगर हौल और दिखाता हूं बहुत जगा जहां पर अभी भी यह मशीन होने के बावचूद रोटी बनाई जाती है मतलब तरशादा बनाया जाता हाथ से मैन्वली यहां पर रोटी बेली जाती है और पेलने क चाते हो तो आप तो यह देखो जी पहले सबसे पहले दाल परोसी जा रही है मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कभी भी आप गुर्दवारे आए लंगर चकने के लिए तो उतना ही लंगर लीजिए अपनी प्लेट में जितना कि आप तूरा खा सकें वेस्ट करेंगे तो आप यह समझ लो कि किसी और के हिस्से का आप दस्विन में फैकरें हो तो इससे बेटर है कि आप उतना ही खाओ जितना आप फूरा खा सको लंगर वेस्ट नहीं होना जीए बस तो यह चीज़ का ध्यान रखना है कि एक रिक्वेस्ट है और कभी भी गुर्दवारे आए तो कोशिश करना हुद सेवा करने की अंदर क्योंकि सेवा करके जो आनन्द मिलता है लोगों को जो फीट करने में आनन्द मिलता वह आपको कहीं नहीं मिलेगा हो और आप देख सकते हो सारे के सारे 체 समीन जैसा मैंने बता वट आए कोई अमीर हो या गरीब हो चाहे कोई मिनिस्टर हो या छोटी से नोगरी करता हो हर एक बंदा यहाँ पर एक समान लेवल पे एकोल लेवल पे बैटके लंगर चटा है और जो बुज़ूर्ग लगा उनके लिए सीट लगा रिखे हैं जिनको नीचे बैटने में तकलीव होती है आप देख सकते हों परशादा दे रहे हैं आप परशादा दे रहे हैं तो ऐसे पूरा का पूरा यह प्रोसेस है जो दिन भर चलता है और ताजा लंगर बनता है कोई भी चीज बासी नहीं परोसी जाती हर एक चीज ताजा बनाई जाती है क्या बात है